कि पूरा देश में रहने वाले सभी मुसर्बंद भाईयों को मेरा तरफ से मेरा पार्टे के तरफ से एद मुबार्ट आदाब मैं जमील एहमद ये प्राइम नियूस इंडिया और संचार टाइम क्राइम नियूसे आएए देखते हैं इस वक्त की आहम खबर क्या है इस वक्त की आहम खबर पूरे दुनिया के एक हिस्सों से है जहां पर मुसल्मानों का सबसे बड़ा तेवार जिसे एद फितर कहा जाता है बड़े धूम धाम से मनाया जा रहा है और करनाटका की शहर दलगावी में भी जो अंजुमन इसलाम जिला बलगाम में इदगा है इदगे में काफी हजारों की तैदाद में लोग जमा होकर इद फितर की नमास अदा की और बहुती जोश और खरोश के साथ और खुशियों के साथ एक दूसरे को गले मिलते वे नजर आए ये इद इतनी अहम इद है कि इसमें रोज़ेदार रोज़े रखता है रोज़े रखने के बाद 30 दिन होते हैं या 29 डेस होने के बाद इस इद फितर को मनाए जाता है क्योंकि रोजेदारों को अल्ला ने फर्माया कि मैं खुद उसका इनाम और उसका अजर दूंगा इसलिए इदुल फितर खुशी का दिन है नए नए कपड़े पहन कर बड़े बजरुग नोजवान बच्चे इदगा में तश्रीफ लाते हैं और इद की नमाज अना करते हैं और उसके बाद एक दूसरे से गले मिलकर इद की मुबारक बात पेश करते हैं यही वो महबत का हैं ऐसे देश में नफरत और तुकड़े करने की कोशिश कर रहे हैं हमें यह सबक उन्हें देना चाहिए यह मैसेज उन्हें देना चाहिए कि इदे जो है एक दूसरे से मिलनसारी का नाम इद है एक दूसरे से गले लगाईए एक दूसरे के सुक और दुक में काम आईए ए इसी का नाम ईद है, इसी का नाम इनसानियत है, आपस में जगड़े फसाद पैदा करके सियासत करने वाला सबसे बड़ा शैतान होता है, इसको इनसानियत का नाम भी नहीं दिया जा सकता। इसी मौके पर काफी लोग मौजूद थे, अंजुमन इसलाम जिला बेलगाम के सदर आसिफ राजू सेड साब थे, एक सेमेल फैरू सेड साब थे, और अंजुमन इसलाम के बड़े बड़े जम्मेदार और एक महाई नाज लीडर यहाँ पर तश्रीब थे, जिन्हों ने अप से बड़ी इद है जो पूरे दुनिया में मनाई जा चुकी है, बेलगाम में भी मनाई जाती है, जिसे इदुल फितर कहा जाता है, तीस रोजे मुकमल होने के बाद लोगों ने इद मनाई, और हमारे अंजुमन इसलाम जिला बेलगाम में लोगों की तैदाद आप देख सक कुछी चल रही है, लोग आपको मिल रही है, कितनी कुछी हो रही है, सबसे पहले, आंजुमन इसलाम और मेरे परसनली, हमारे फैमिले तरफ से, पूरे शेहर वासियों को, बहुत-बहुत, एद मुबारक, पूरा मेना, इबादत, रोजे, सकावत, इसाब 30-30 रोज करने के बाद में, खुशी से ईद मनाए जाती है, मैं चाहता हूँ कि सब मिल के रहे, हमारे शहर में भाहिचारा हो, एक दुसरे से मिलते रहे, एक दुसरे के घर के सजाद जगर जाते रहे, दिवाली भी ऐसी ही मनाए, ईद भी ऐसी ही मनाए, को इसे आज बिल रहे है, सब मिल के रहे हैं और वो साल जब कोईड की चले थे हैं अब देख रहे थे कि हालात क्या हो चुके थे ना इद बन थे कोई बिस्क्यू बिलता नहीं था आज पॉट टाइम के बाद में एक अच्छा महोल आया है खुशी का महोल आया है कोईड के वक्त में जिस तरह से आपने काम किया था हूँ एक तारीक बन चुकी एक मिसाल बन चुकी है जो अपनी जान माल की परवा किये बगिर आप लोगों ने हर मजाइब के लोगों की मदद की थी उसमें कितनी खुशी है आज इस इद के मौके पर इद जो है इद फितर जो मिलंच सारी की इद है उसमें आप तमाम मजाइब के लोगों को मैसेज क्या देना चाहिए कोईड के टाइम पर इंसानियत के लिए है युमेनिटी के लिए है काम करना हमारा फर्स था है और मैं अकेला ही नहीं हमारे अंजुमन के पूरी टीम पूरी टीम साथ मिलके दि एक धरावनक चीज हुई थी और उपर वाले ने हमें एक मुका दिया कि हम लोगों की खिदमत कर सके हैं हम जाद पात ना देखते हुए कुछ भी ना देखते हुए हमने हमारे टीम ने दिन रात काम की और आज बहुत कुश्य होती है कि माहौल खुल चुका है तो मनजर बी हम दुआ करते हैं उपर वाले से क्या ऐसा मनचर और एक बार कभी ना है और आज एद है आज सिर्फ खुश्यां की बात करें मिलने की बात करें बहुत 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 एद दुआ है बेलगावी डिस्टिक के बहुत मशूर शक्सियत जिने मेडिकल इंचार्ज में कहा जाता है एक शोशल वरकर है जो हमेशा गरीबों की मिडल क्लास की मेडिकल लाइन से खिदमत करते हैं और ये काफी मशूर है कोई बैसा पेशन्ट इनसे नहीं बचा इनकी जो मदद नही हुई है सर आप इस वक्त जो हैं यीद की नमाज आदा करें यीद खुशी का दिन है और तुमारे लीडर राजू सेट साब इलेक्शन में बैटे में मेले कैंडिडेट है आप उनके बारे में क्या कहेंगे जरा मताएं सबसी पहला मैं यहां पे सब मेरे डिस्टिक की मुसल मानों के लिए उन्हों तारी भी काबिल है इसे कैंडिडेट को अगर हम जिताएंगे तो हमारी खुश नसीब है और रबुल इज्जत से अल्ला तला से मैं दुआ करता हूं अल्ला तला जो है कि नोंको वीन कर को लाने की तुफिक अदा फरमाएं अंजुमन इसलाम जिला बिलगाम के सेक्रेटरी और हमारे कार्पूरेटर बहुत ही मशूर सक्सियत हम इंसे पूचेंगे कि यीद कैसी लेगे मशाला आज मजमुआ बहुत था जिस तरह से हम एक्सपर्ट कर रहे थे मजमुआ अतना नहीं होगा दूप में लेकिन आज सब में ज्यादा मजमुआ था और अंजुमन के तरफ से सब को ईद की मुबारक बाद पेश करता हूं रमजान हब्बाद यीद फित्र द निमत्या यला बांध बर गे इरमजान हब्बाद स्विभाशे गळू निजवागी नम कीद वंद वरल्टर संकोती, अल्ला हैथाल नम्हें दैपाली छिता, अल्ला हनींद दुअल्य है, अल्ला हैथाल नम्हें वहलेयर गें, इदेरीति संतोषी दिन्धा इरुवंता सवभागिय वनन्हों दैपाली शली, इदल फित्र की आज मुबारक बात पेश करते हैं जिस तरह से एक दुसरे को मुबारक बात पेश की जारी है दस तारीक को होने वाले इलक्षन में और इन्शालला तीन तेरा तारीक को जो रिजल्ट आएगा इसी तरीके ज़े इन्शालला मुबारक बात पेश करेंगे बहुत बहुत शुक्राएं अस्सलाम अलेकुम और रहमतुल्ह शिफा इदारे के जानिब से बिल्गाम के तमाम मुसल्मानों को ईद मुबारक खबरों को प्राइम न्यूज इंडिया देखने के लिए चैनल को सब्स्राइब कीजिए बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए लाइक और शेर करना नभूँ